यूपी के शामली की बात करते हैं जहां जंजाना पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है पुलिस ने चार बदमाशों को गिरफतार किया है पुलिस की माने तो पकरे गए बदमाशों के पास से लूट का सामान भी बरामद हुआ है गन्ना चूस रहे था एक व्यक्ति 56,000 रुपए और अपनी बाइक के साथ शाम को नौ बज़े जा रहा था उसको गन्नेस का डंडा मारके उससे लूट कर ली गए इस मुकदमे को ठाना जिंजाना पर पजिकरित किया गया था और उसको और काउट करने के लिए टीमे लगाई गए इसमें हमें सफ़ता मिली और हमने एक तीन रुटेनों को गिरफतार किया है और इनके कबजे से वही बाइक अपने बरामत कर ली है और साथी साथ 56,000 में से 26,000 नकद रुपए जो लूटे गए थे वो बरामत कर लिया है साथी साथ ड्राइविंग लाइसेंस और आईकार्ट भी बरामत करते हुए इस घटना का सफ़ल अनावरंट किया गया है इसमें मैंने अपनी टीम को 20,000 रुपए करना कर दिनान देने की खुशना की है ये गयंग के बारे में बताना चाहूँगा बिल्कुल नया गयंग है और इसमयक के नशे के आदी थे इसमें खरीदने के लिए इनके बात पैसे नहीं थे घर वालों ने पैसे देने इसमना किया इन्होंने अचानक से ये बातात करने का फैसला किया और बाइक को लूट करने का अंजान दिया इन्हों तो इस तीन लोगों को गिरफ्टाइब किया गया है इन तीन लोगों में आसिफ जो गयन का सरगना है इसने इस बाइक को एक इर्फान नामक बेक्ति को बेची तकरीबन 14,000 में सौधा हुआ इस इर्फान ने अपने जीजा को इसका नाम दिलशाद है उसको यह बाइक गिफ्ट के तवर पे दे दी दिलशाद ही इसको चला रहा था जब हम लोगों ने इस पर रेड डाली तो ये बाइक इरफान की कभजे से बरामत हुई है इरफान और तीन शात्र लुटेरों को जोगों को हम लोगों ने फिलहाल रडार पे रखा था तीन लोगों गरफतार किया गया है इसमें पिंट्टू और दिलशाथ बारार हैं उसमें है जो हाई स्कूल पासर और बाकी सारे कम पढ़े लिखे हैं और खेती बाड़ी करने में सवयोग करते हैं घरवालों का बाकी नशे के सभी लोग नशे के आदी बता जा रहे हैं और नशे के ही लत में इन्होंने अपराद किया